हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
लगातार बढ़ रही महंगाई से जहां आम लोग परेशान हैं, इस बीच राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने सरकार पर आरोप लगाया है कि बढ़ती महंगाई और लोगों की परेशानी को लेकर सरकार असंवेदनशील है। उन्होंने कहा कि सरकार महंगाई को काबू करने की जगह लोगों की परेशानियों में इजाफा कर रही है। इसके साथ ही उन्होंने बाहरी राज्यों के युवाओं को रोजगार देने के मुद्दे पर कहा कि सरकार ने हरियाणा में प्रदेश के युवाओं को आरक्षण देने का वादा किया था, लेकिन सरकार वो वादा पूरा नहीं कर रही है। साथ ही पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा के खिलाफ कार्रवाई पर Dipendra Hooda ने ये कहा है कि बीजेपी का पहला काम यही होता है कि विपक्ष मजबूत दिखाई देता है अगर, तो वहां विपक्षी नेता के खिलाफ बदले की भावना से कार्रवाई की जाती है।
मैं मानता हूं कि आज जो महंगाई की स्थिति है, चाहे वो डीजल हो, पेट्रोल हो, रसोई गैस का सिलेंडर हो, जिस प्रकार से दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है और सरकार असंवेदनशीलता दिखा रही है। सरकार के मध्य प्रदेश के मंत्री प्रधानमंत्री जी को बधाई देते हुए कह रहे हैं कि आप इससे देशभक्ति का की अग्नि परीक्षा ले रहे हैं लोगों से और इसके बधाई हो आपको। तो ये मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं ये सोच ठीक नहीं है। एक तरफ बेरोजगारी, आर्थिक मंदी की सबसे बड़ी चोट गरीब आदमी पे, और उसके ऊपर डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस के दाम आसमान छू रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं, और फिर भी बीजेपी के कुछ मंत्री ये बधाई दे रहे हैं कि जितना ये अपना देशभक्ति दिखाने का एक तरीका है कि कितना डीजल पेट्रोल महंगा हम दे के आते हैं। ये डीजल पेट्रोल मगर जो, जो निजी हाथों में आ गई ये कंपनियां, तो ये आप निजी हाथों में पैसा दे के देशभक्ति कैसे दिखा रहे हैं, ये समझ से परे की बात है। एसडीओ इलेक्ट्रिकल की भर्ती की, उसमें जो जनरल कैटेगरी की निन्यानवे पोस्टों में से जैसे मेरी जानकारी में आया है कि हरियाणा की के केवल बाईस उम्मीदवार सेलेक्ट हुए हैं, बाकी हरियाणा से बाहर के उम्मीदवार हैं। तो क्या हरियाणा जो देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, सर्वाधिक बेरोजगारी जिस प्रदेश में हो, बेरोजगारी दर सबसे ज़्यादा हो, क्या उसमें प्रतिभाओं की इतनी कमी है कि एसडीओ लेवल के, एसडीओ स्तर की भर्ती पे भी हमारे निन्यानवे लोग और जो है अपना मध्य प्रदेश और बंगाल और गुजरात से यहाँ पे एसडीओ जो लोग भर्ती हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बड़ा चिंतनीय विषय है। ये तो राजनीतिक प्रतिशोध है। हमको सात साल पे, सात साल से निशाने पे लिया हुआ है हुड्डा साहब को। भाजपा ने जो भी मजबूत विपक्ष में पूरे देश में दिखाई दिया है, सभी को निशाने पे लेने का काम इन लोगों ने किया है। हम किसान आंदोलन के पूरे साथ थे, हैं और रहेंगे और मजबूती से खड़े रहेंगे। और हरियाणा प्रदेश के लोगों के हकों की लड़ाई, हर वर्ग के हकों की लड़ाई, नौजवान की, छोटे व्यापारी की, कर्मचारी की, गरीब आदमी की, हम और मजबूती से लड़ेंगे।